दोस्तों, अगर आप भी रोहित शर्मा को एक खतरनाक बल्लेबाज मानते हो तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें। दोस्तों, भारत और बांग्लादेश के बीच तीन टी मैचों की सीरीज का दूसरा टी मुकाबला आज खेला जा रहा है। यह टी मुकाबला राजकोट के सौराष्ट्र क्रिकेट एसोसिएशन स्टेडियम में खेला जा रहा है। बांग्लादेश ने पहले टी मुकाबले को सात विकेट से जीता था। अब टीम इंडिया चाहेगी कि दूसरे टी मैच को जीतकर सीरीज को बराबर करे। जी हाँ दोस्तों, अब दोस्तों दूसरे टी मुकाबले में टीम इंडिया के कप्तान रोहित शर्मा ने टॉस जीता और पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया। पहले गेंदबाजी करते हुए टीम इंडिया की शुरुआत काफ़ी ज़्यादा ख़राब रही, क्योंकि टीम इंडिया के गेंदबाजों ने कुछ अच्छी गेंदबाजी नहीं की। लेकिन दोस्तों, बांग्लादेश की टीम ने बढ़िया बल्लेबाजी करते हुए पावर प्ले में बिना कोई विकेट गंवाते हुए छः ओवर में चौपन रन बनाए। टीम इंडिया के गेंदबाजों ने पावर प्ले में अच्छा प्रदर्शन नहीं किया, लेकिन पावर प्ले के बाद सातवीं ओवर की दूसरी गेंद पर ऋषभ पंत ने लिटन दास को रनआउट कर दिया और इसी रनआउट के बाद बांग्लादेश की टीम की विकेट गिरते ही रहे। बांग्लादेश की टीम पर अब बड़ा संकट आ चुका था, क्योंकि युजवेंद्र चहल बेहतरीन और ख़तरनाक गेंदबाजी करने लगे थे। जी हाँ दोस्तों, पहले टी में बांग्लादेश के जीत के हीरो रहे मुशफिकुर रहीम को युजवेंद्र चहल ने चार रनों पर चलता किया, फिर चहल रुकने का नाम ही नहीं ले रहे थे। रहीम के बाद तीस रन पर खेल रहे सौम्य सरकार को भी चहल ने कैच आउट करवा दिया। जी हाँ दोस्तों, इसके बाद बांग्लादेश की टीम ने 20 ओवर में छह विकेट के नुकसान पर एक सौ तिरपन रन बनाए, जिसमें युजवेंद्र चहल ने चार ओवर में 28 रन देकर दो विकेट हासिल किए। टीम इंडिया को जीत के लिए अब 120 गेंदों में एक सौ चौपन रन की जरूरत थी। अब दोस्तों एक सौ चौपन रनों के लक्ष्य का पीछा करने उतरी टीम इंडिया की शुरुआत काफ़ी ज़्यादा ब्लॉकबस्टर रही। जी हाँ दोस्तों, टीम इंडिया की तरफ से रोहित शर्मा और शिखर धवन ने तूफानी बल्लेबाजी का नमूना दिखाया। जी हाँ दोस्तों, टीम इंडिया ने पहले छह ओवर में तिरसठ रन बनाए, जिसमें रोहित शर्मा ने इक्कीस गेंदों में छियालीस रन बनाए, जिसमें दो छक्के और चार चौके मौजूद थे। जी हाँ दोस्तों, अब दोस्तों तीसरी ओवर की चौथी गेंद पर एक ऐसा खतरनाक छक्का रोहित शर्मा ने लगाया, जिसे देखकर अंपायर सहित पूरा स्टेडियम हैरान रह गया था। जी हाँ दोस्तों, अब आपको हम बताते हैं मुस्तफिजुर रहमान गेंदबाजी कर रहे थे। तीसरी ओवर की चौथी गेंद मुस्तफिजुर रहमान रोहित शर्मा को डाल रहे थे। ऐसे में रोहित शर्मा जैसे ही रोहित शर्मा के पास गेंद आई तो रोहित शर्मा ने खड़े खड़े बीच मैदान में खड़े खड़े ठहर कर सामने ऐसा खतरनाक छक्का लगाया, जिसे देखकर हर किसी का दिल खुश हो गया। जी हाँ दोस्तों, रोहित शर्मा के इस छक्के को देखकर पूरा स्टेडियम गूंज उठा और रोहित रोहित के नारे लगाने लगा। तो ऐसे में दोस्तों, अगर आप भी रोहित शर्मा के इस छक्के को लेकर खुश हो, रोहित शर्मा के इस प्रदर्शन को लेकर खुश हो, तो इस वीडियो को दिल से लाइक ज़रूर करें दोस्तों। साथ ही में हमारे यूट्यूब चैनल को लाल वाले सब्सक्राइब वाले बटन को दबाकर सब्सक्राइब ज़रूर करें और उसके बाद नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। हम मिलते हैं आपको हमारी अगली नेक्स्ट वीडियो में।